नमस्कार, Pashudhan Hitay चैनल के डेयरी क्लिप में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि एक किलो दूध के पीछे कम से कम कितनी लागत लगती है और उसे फ़ायदा कितना मिलता है। तो जो पहले बैच में फ़ायदा कितना मिलता है, दूसरे बैच में फ़ायदा कितना मिलता है और तीसरे बैच में कितना फ़ायदा मिलता है। और इस शीट में जो पूरा चारा है, बाद में मेडिसिन है, बाद में व्यवस्थापन, पशु आवास और अन्य चीज़ों और अन्य चीज़ और बाद में पशु का खर्चा, इन सब का रिफ्लेक्शन ये बार डायग्राम पे कैसे होता है वो हमने देखा था। तो उसी शीट को हमने थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है। तो आप यहाँ पे अगर एनिमल का वेट डालोगे और मिल्क इन केजी डालोगे, मिल्क प्रोडक्शन या जो दूध आ रहा है वो आ, करीबन चालीसवें दिन पे वो कितना दूध आ रहा है पूरे लैक्टेशन में, लैक्टेशन के चालीसवें दिन पे, या हम बोलेंगे बैत के चालीसवें दिन पे, तो उस पे ही ये सब डिपेंड करता है, ये सब जो शीट है उस पे ही आधारित है। तो पूरे लैक्टेशन में उसका दूध उतने से मल्टीप्लाई हो जाएगा, जैसे कि तेरह के जी का मिल्क आ रहा है तो वो उसका रिफ्लेक्शन पूरे बैत में आ जाएगा, करीबन चार हज़ार तीन सौ इकसठ के जी का मिल्क वो एनिमल देगा। ऐसा यानी साइंटिफिकली प्रूवन है कि अगर आप तीसवें या चालीसवें दिन पे जब गाय ज़्यादा से ज़्यादा उसका मिल्क प्रोडक्शन देती है पूरे लैक्टेशन में, अगर उसको 200 से मल्टीप्लाई कर दो तो पूरे लैक्टेशन का यील्ड आ जाता है। तो उसी को आधारित करके, उसी आध, उसी आधार से हमने इस कैलकुलेशन को लिया है और उसको सबको, इन सबको एक बार डायग्राम पे रिफ्लेक्ट किया है। तो ये तो हमने एक्सप्लेन कर दिया था कि अगर फीड का खर्चा बढ़ गया, जैसे कि यहाँ पे अगर चार के जी हो गया ये हरा चारा, तो उसका रिफ्लेक्शन ये बार डायग्राम पे एकदम सत्तर से ऊपर परसेंट तक चला गया। वैसे ही हमने अगर पशु की खरीदारी की वापसी अगर छः साल के लिए कर दी तो फिर खरीदारी में देखेंगे आप तो ये भी उसका रिफ्लेक्शन यहाँ पे आ गया। तो इस तरीके से जो पूरा गाय का व्यवस्थापन, उसका फीड पे खर्चा, उसके मेडिसिन पे खर्चा, उसके पशु आवास पे खर्चा, ये सब पूरा रिफ्लेक्शन करता है पूरे जो खर्चा है, पूरा ब्याज का खर्चा उस पे।
और उसमें एक समझने वाली एक और बात है कि अगर एनिमल प्रोडक्शन में है, अगर तेरह तेरह के जी का मिल्क दे रहा है उसके चालीसवें दिन पे, लैक्टेशन के चालीसवें दिन पे तो वो वो जो है वो पूरा आएगा हमें पहले बैच में, सेकंड बैच में और थर्ड बैच में। अगर वही अगर वो दस लीटर देने लगा उसके सबसे चालीसवें दिन पे तो देखेंगे हम कि कितना उसका यानी फ़ायदा मिलेगा उससे। तो यहाँ पे देखोगे कि ये निगेटिव में चले गए। यानी इसका मतलब ये है कि ये जो दस लीटर अगर चालीसवें दिन पे देगी तो वो एनिमल से हमें उतना प्रोडक्शन नहीं मिल सकेगा। वही हमने अगर बारह के जी का देख लिया, बारह के जी अगर चालीसवें दिन पे दे रही है तो कोई फ़ायदा तो नहीं होगा, मगर नुकसान भी नहीं होगा। तो और बाद में अगर हमने तेरह के जी का मिल्क देखा, ये चालीसवें दिन पे वो दे रही है अपने बैत में तो हम देखेंगे कि मुनाफा हो रहा है। करीबन चौदह रुपये का पर डे का मुनाफा हो रहा है, बाद में दूसरे बैच में चौवालीस रुपये का, बाद में नाइन्टी फोर रुपीज़ का तीसरे बैच में हो रहा है। तो इसमें यह समझ में आता है हमें कि करीबन तेरह के जी मिल्क यील्ड जो रहता है चालीसवें दिन पे, उससे ज़्यादा का ही एनिमल रहना चाहिए। तो उसका जेनेटिक पोटेंशियल इतना होना चाहिए जो तेरह लीटर से तेरह के जी से ऊपर का मिल्क यील्ड दे सके वो चालीसवें दिन पे अपने। अगर वो चालीसवें दिन पे अगर तेरह लीटर से ज़्यादा मिल्क यील्ड दे सके सकेगा एनिमल तो वो करीबन चार हज़ार तीन सौ इकसठ किलो से भी ऊपर का मिल्क यील्ड देगा पूरे लैक्टेशन में। और वो हमें पूरे उसका जो अगर कॉस्टिंग निकाले पूरा उसका, इसका फीड का, मेडिसिन का और ख़रीदारी का तो वो एनिमल पूरा आएगा। तो इसके लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा जो हम वो बोलते हैं वाइट रिवॉल्यूशन में जर्सी का यूज़ हुआ था, उसी लिए हुआ था। और उसी की उसी के वजह से जो मिल्क यील्ड है वो बढ़ा। बाद में हम देसी जर्म प्लाज्म में भी देखेंगे, जो ब्रीडिंग से हम अभी साहिवाल और जो गिर है उसमें इंडो ब्राज़ील जो ब्रीड्स डेवलप हुए हैं, वो सब ब्रीडिंग की वजह से ही हुए हैं। और उसी से वो, उसी के वजह से वो लैक्टेशन यील्ड भी उन एनिमल का बढ़ा है। तो यही बात है कि हमें भी भारत में अपना जर्म प्लाज्म बचाना चाहिए और उनका ब्रीडिंग करा के अच्छा सा अच्छा उत्पादन लेना चाहिए। और उसका जो उत्पादन है वो करीबन तेरह चौदह लीटर से ऊपर ही होना चाहिए। अगर यही अगर उस एनिमल में ने अगर बीस लीटर दिया चालीसवें दिन पे उसके लैक्टेशन यील्ड के तो यहाँ पे आप देखोगे कि करीबन सौ रुपये से ऊपर उसका जो फ़ायदा हो रहा है वो मिलेगा बाद में एक सौ साठ रुपये नेक्स्ट में और तीसरे में तीसरे बैच में दो सौ पैंतीस रुपये का फ़ायदा हो रहा है। तो इस पर्टिकुलर एपिसोड में यही बताना था कि फ़ायदा कितने में हो रहा है और कितने ये जो शीट है वो मॉडिफाई कैसे की गई है। तो सिंपली यहाँ पे अगर वे, वेट ऑफ़ एनिमल डाल दिया जाए 500 और मिल्क यील्ड अगर डाल दिया जाए 20 है या 15 है तो उसके रिफ्लेक्शन हमें वैसा ही इस शीट पे दिखेगा पूरा। और एज ए रेफरेंस जो अपना फार्मर है वो या किसान है वो इस शीट को यूज़ कर सकता है कि पहले बैच में कितना एनिमल में फ़ायदा हो सकता है अगर उसका 500 के जी का एनिमल रहा तो, और उसका मिल्क यील्ड पंद्रह लीटर रहा तो, या उसका मिल्क यील्ड बीस लीटर रहा चालीसवें दिन पे तो उसको कितना फ़ायदा हो सकता है, ये सब रेफरेंस के तौर पे ये किसान अपना यूज़ कर सकता है इसको। साथ ही में उसको एक अगर ये वेट डाल दिया जाए इस सीट में तो उसको, उस किसान को ये भी पता चलेगा कि हरा चारा कम से कम कितना डालना चाहिए, बाद में सूखा चारा कितना डालना चाहिए, बाद में पशु खाद्य कितना देना चाहिए अगर उस एनिमल का वेट इतना हो और मिल्क यील्ड इतना हो। तो सिंपली यहाँ पे वेट ऑफ एनिमल और यहाँ पे जो मिल्क यील्ड है वही डालना रहेगा अपने आप को। और जो भी ख़रीदारी है आप यहाँ से एडिट कर सकते हो और इस शीट को यूज़ कर सकते हो। हम पिछले एपिसोड में कुछ टेक्निकल एरर की वजह से हम आपको ये शीट नहीं दे सकते, सके थे, पर इस पर्टिकुलर एपिसोड में हम इस शीट को अपने डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में ही दे देंगे, जो एक गूगल ड्राइव का लिंक रहेगा उससे आप डाउनलोड कर सकते हो इसको। और साथ में ही ये हम आपको आज अनाउंस करते हैं कि हमने फ्री कंसल्टेंसी शुरू कर दी है। तो आप इंडिया में कहाँ कहीं से भी या नेपाल से, नेपाल में हो तो नेपाल में भी हम कंसल्टेंसी दे सकते हैं आप, आपको। और इस कंसल्टेंसी का कोई मूल्य नहीं रहेगा, ये फ्री में ही दिया जाएगा। खाली आपको ये दो व्हाट्सएप नंबर दिए जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, आपको उन पे मैसेज करना है कि हमें ये ये प्रॉब्लम है। आप किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ पे पा सकते हो। किसी भी लाइव स्टॉक के बारे में, जैसे कि मुर्गी के बारे में या पशुपालन के बारे में, मुर्गी पालन पशुपालन के बारे में आप यहाँ से पता कर सकते हो। सो आज के लिए इतना ही। सो थैंक यू.